हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है। पिछले मैच में The Miz ने रॉक पर धोखे से हमला किया था, उसी के कारण इन दोनों का अब ये टाइटल मैच हो रहा है WWE Championship के लिए। और रॉक आते ही The Miz पर अपना गुस्सा उतार रहे हैं। ये घुमाकर दे मारा है टर्न बकल की तरफ, लेकिन अच्छा रिवर्सल The Miz का सुपर किक दिया। रॉक का भी बेहतरीन अपर कट रिवर्सल, ये बेली टू बेली सुप्लेक्स दे दिया है The Miz को। रॉक जोरदार मुक्कों से और चॉप से मिज पर हमला करते हुए। The Miz के पास इनका कोई जवाब नहीं है। जी नहीं, जवाब है jumping clothesline. The Rock हमारे चैंपियन है और चैंपियन का हार्ट उनके अंदर है। देखिए किस प्रकार फाइट बैक कर रहे हैं, लेकिन मिज ने उन्हें नीचे गिराया। ओहो, ये इनसाइड आउट क्लोज लाइन। अगर किसी और रेसलर को ये मुंह पड़ा होता तो वो उठते ही नहीं, लेकिन ये हमारे चैंपियन रॉक हैं। रॉक बॉटम की तैयारी, ये दिया रॉक बॉटम The Miz को। मिज में चैंपियन बनने की इतनी भूख है कि वो फिर से उठ खड़े हुए मार खाने के लिए। रॉक उन पर फिर से अटैक करते हुए ये गिराया मिज को, लेकिन अच्छा रिवर्सल The Miz का। ये पावर बॉम्ब दिया हमारे चैंपियन The Rock को। जोरदार मैच चलता हुआ The Miz championship जीतना चाहते हैं और रॉक अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड कर रहे हैं। वाओ, जनता को कह रहे हैं if you smell what the Rock is cooking. Yes, हम स्मेल कर सकते हैं कि ये क्या है। ये पीपल्स चैंपियन है और ये है पीपल्स एल्बो। लगता है मिज का खेल अब खत्म हो गया है दोस्तों। देखते हैं, वन टू, जी नहीं, अभी भी जान बाकी है मिज में, फाइट करेंगे। जोरदार पंचेस और हवा में उड़कर लात मारी रॉक को। एल्बो ड्रॉप, ये क्या हुआ? पिन कर रहे हैं रॉक को। वन टू, और रॉक ने किक आउट किया थ्री होने से पहले। बाल बाल बचे champion. The Miz show off कर रहे हैं और रॉक भी ऐसा ही कर रहे हैं अपने मिलियंस और बिलियंस फैंस के साथ। रॉक बॉटम की तैयारी, एक और रॉक बॉटम The Miz को। Good bye the Miz. One two three, हमारे चैंपियन ने अपनी चैंपियनशिप रिटेन की। कॉन्ग्रेचुलेशंस रॉक, एक बार फिर से अपनी चैंपियनशिप बचाने के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज हमारे चैनल को Subscribe करें। धन्यवाद।